मैं राम लिखूं, रहमान लिखूं, हिंदू या मुसलमान लिखूं, या इन सब के बदले में मैं खाली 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 हिंदुस्तान लिखूं।
कान लगाओगे चीथड़ों से आएगी बस एक ही लय, जय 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 भारत माता की जय, भारत माता की जय।
घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, वंदे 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 मातरम वंदे मातरम।
नाज़ करता है जिन पर हमारा वतन, उन शहीदों को शत शत हमारा नमन।
शांत हो राष्ट्र कोई न दंगा रहे, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं K News, मैं हूं शबी हैदर, हाजिर हूं कवि सम्मेलन के साथ। बात आज़ादी की हो और आज़ादी के मतवालों की ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। हम आज़ादी के अमृतकाल महोत्सव को सेलिब्रेट कर रहे हैं और उन लोगों को सेलिब्रेट ना करें, उन लोगों को याद ना करें जिनकी वजह से हमको आज़ादी मिली, तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। जी हाँ, आज़ादी के आंदोलन में लोगों की जो उनके संवेदनाएं थीं उनको उकेर कर पब्लिक प्लेटफॉर्म पर ना जाने कितने कवियों ने लाए, ना जाने कवियों का कितना बड़ा संघर्ष रहा इस पूरे आज़ादी के आंदोलन में। ये यकीनी तौर के ऊपर इसको कहा नहीं जा सकता, इसको शब्दों से नहीं उकेरा जा सकता। आज हमारे साथ Uttar Pradesh के, देश के नामचीन युवा क्रांतिकारी कवि हैं, जिनके काव्य पाठ से निश्चित तौर पर किसी भी मंच में, किसी भी सभा में एक उत्तेजना आ जाती है, एक माहौल गर्म हो जाता है और तालियों की बौछार, तालियों की गड़गड़ाहट जो है उससे उनको नहीं नकारा जा सकता। तो शुरू करते हैं कवि सम्मेलन आज़ादी के अमृत महोत्सव का, सिर्फ K News पर। बात शुरू करेंगे। इस वक्त हमारे साथ पूनम जी हैं, देश की मशहूर कवयित्री हैं। आपसे शुरुआत करते हैं और आपसे जानने की कोशिश करेंगे काव्य पाठ के ज़रिए कि आज़ादी का जो ये अमृतकाल महोत्सव चल रहा है, इसमें युवाओं के बारे में जो लेकर तरह-तरह की बातें की जा रही हैं, युवाओं को लेकर आज देखिए कितने बड़े-बड़े युवा कवि हमारे साथ हैं। आप भी युवा हैं और बहुत सारे युवा कवि हैं, युवाओं को लेकर कुछ सुनाइए, बताइए।
नमस्कार आप सभी को मेरा, मैं पूनम मिश्रा Uttar Pradesh Lucknow से, और आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी दर्शकों को आज़ादी के अमृत महोत्सव की बहुत बहुत बधाई देती हूँ और एक मुक्तक से काव्य पाठ प्रारंभ करती हूँ, आप सभी सुनिएगा।
जी।
हम्म, यूं ही अविरल हमेशा माँ गंगा रहे, यूं ही अविरल हमेशा माँ गंगा रहे, शांत हो राष्ट्र कोई न दंगा रहे, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सुभान अल्लाह।
बहुत।
सबसे ऊंचा अपना ये तिरंगा रहे, कोई दंगा ना हो। आज एक पॉलिटिशियन है, उनका एक ट्वीट आया दंगे को लेकर, तिरंगा यात्रा को कह रहे हैं कि वो दंगा यात्रा हो रही है, इस तरीके की बातें हो रही हैं, तरह तरह के लोग तिरंगे पे राजनीति हो रही है। आपका क्या लगता है? आपका अपना परिचय दिए और बताइए तिरंगे पे क्यों राजनीति हो रही है?
नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु। अ, मैं मूलतः Lucknow का निवासी हूँ। देखिए, तिरंगे की बात जहाँ तक चल रही है तो आज़ादी के समय जब हमारा देश ये आज़ाद हुआ, आज तो हमारा देश आज़ाद है, कोई कुछ भी कह सकता है, पर आप सोचिए कि क्या यही सपना लेकर के, यही सपना लेकर के तिरंगे के ऊपर जो अब आज इतने विवाद चल रहे हैं, यही सपना लेकर के आज़ाद सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद ने अपने आप को गोली मारी होगी आखिरी? नहीं, उनका ये सपना नहीं था। क्या सपना था, मैं चार पंक्तियों में पढ़ता हूँ कि उन्होंने क्या सोचा था इस देश के लिए और क्या से क्या हो गए हम।
स्वागत,
ठीक है, तो चार पंक्तियां पढ़ता हूँ।
स्वागत, स्वागत,
उन्होंने आखिरी गोली अपने, जब अपने उनके पास आखिरी गोली बची तो उन्होंने अपने आप को गोली मारी होगी और उनका क्या सपना रहा होगा, सुनिएगा कि कहा कि अपने माउजर से सब आस बदल कर रख दूंगा, कहा कि अपने माउजर से सब आस बदल कर रख दूंगा, कहा जनेऊ से अपने विश्वास बदल कर रख दूंगा, कहा जनेऊ से अपने विश्वास बदल कर रख दूंगा, कहा कि गौरव गाथा गान बदल कर रख दूंगा। पंक्तियां सुनिएगा, क्या सोचा होगा उन्होंने कि कहा कि गौरव गाथा गान बदल कर रख दूंगा, कहा कि गौरव गाथा गान बदल कर रख दूंगा, कहा कि अंतिम गोली से हिंदुस्तान बदल कर रख दूंगा, कहा कि कहा कि अंतिम गोली से हिंदुस्तान बदल कर रख दूंगा।
बहुत उम्दा।
और कान लगाओगे चीथड़ों से, कान लगाओगे चीथड़ों से, आएगी बस एक ही लय, जय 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 भारत माता की जय, भारत माता की जय।
जय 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 भारत माता की, भारत माता की जय, वंदे मातरम, भारत माता की जय। निश्चित तौर के ऊपर आज चाहे जितनी बड़ी बड़ी बातें हो रही हो, राजनीति हो रही हो, तिरंगे को सामने रखकर राजनीति हो रही हो, लेकिन हमारा जो क्रांतिवीर रहे हैं, क्रांतिकारी रहे हैं, यकीनी तौर के ऊपर उनकी जो मूल भावना थी उसको किस खूबसूरती के साथ इस युवा कवि ने जो है दर्शकों के सामने उकेरा। एक और युवा कवि हमारे साथ है। हमारा मंच युवा क्रांतिकारी कवियों से लबरेज है, भरा हुआ पूरा मंच है। आप बताएं सर, आ, क्या आप जो इस समय जो पूरा माहौल है, इसके बारे में क्या सोचते हैं आप?
आ, सबसे पहले तो मैं आप सभी को प्रणाम करता हूँ और स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। और जिस तरीके का माहौल आजकल है, जिस तरीके की एक होड़ मची हुई है कि कौन बड़ा देशभक्त है, किस तरीके की चीज़ें उस समय पे सोची गई, क्या था, मैं एक कविता आपको सुनाता हूँ कि किस तरीके का हिंदुस्तान है, क्या है। भगत सिंह की कुर्बानी लिख दूँ, भगत सिंह की कुर्बानी लिख दूं, बूढ़े जफर की जवानी लिख दूं, या लिख दूं अटल के अटल इरादों को, या कलाम का सपना लिख दूं। मैं लिखूं अहिंसा गांधी की, या लिख दूं इंदिरा की प्रतिभा। मैं लिखूं अहिंसा गांधी की, या लिख दूं इंदिरा की प्रतिभा, या लिख दूं चंद्र की आज़ादी को, या चंद वरदाई का छंद लिखूं। मैं लिखूं वाणी दिनकर की, कबीर लिखूं, रसखान लिखूं, या मीरा का प्रेम लिखूं। मैं लता, लता लिखूं, अरुणिमा लिखूं, सीता लिखूं, या झांसी की रानी लिख दूं। मैं शौर्य लिखूं, संस्कार लिखूं, गंगा की बहती धार लिखूं, या यमुना की रसधार लिखूं, या लिखूं चित्रकूट वाला पर्वत, या लिखूं चित्रकूट वाला पर्वत, या सबरी के जूठे बेर लिखूं। मैं राम लिखूं, रहमान लिखूं, हिंदू या मुसलमान लिखूं, या इन सब के बदले में मैं खाली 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 हिंदुस्तान लिखूं, या इन सब के बदले में मैं खाली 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 हिंदुस्तान लिखूं।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए निश्चित तौर के ऊपर कोई सोच सकता है इस एक, इस 22 साल के 25 साल के युवा कवि ने जिस तरीके से काव्य पाठ रखा, जिस तरीके से शब्दों को पिरोया है, निश्चित तौर के ऊपर एक गर्मी आ गई है, एक बिल्कुल एक, एक बहुत ये मंच जो है वो बहुत ऊंचाइयों की ओर जा रहा है। एक और महान कवयित्री हमारे साथ हमारे मंच पर, हमारी खुशनसीबी है आपने हमको ज्वाइन किया। आप क्या आ, किस तरीके का काव्य पाठ करेंगी और आपका क्या कहना है?
सभी को नमस्ते, प्रणाम, जय हिंद। आ, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को आज़ादी के महोत्सव की शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। मेरा नाम वंदना विशेष गुप्ता है और मैं मैं भी Lucknow की निवासी हूँ। ये जो हमें आज़ादी मिली है वो हमें यूं ही नहीं मिली है। माँ भारती ने अपने कई सपूतों को खोया, तब जाकर हमें ये पावन आज़ादी मिली है। तो मैं कहना चाहूँगी अपनी बात अपनी पंक्तियों के माध्यम से सुनिएगा। नाज करता है जिन पर हमारा वतन, नाज करता है जिन पर हमारा वतन, उन शहीदों को शत शत हमारा नमन, उन शहीदों को शत शत हमारा नमन। बाग जिनकी बदौलत ये गुलजार है, बाग जिनकी बदौलत ये गुलजार है, खून देकर शहीदों ने सींचा चमन, खून देकर शहीदों ने सींचा चमन, नाज करता है जिन पर हमारा वतन।
बहुत उम्दा। नाज करता है जिन पर हमारा वतन और अपने खून से सींचा वतन। हमारे साथ और भी बहुत सारे शायर हैं, बहुत सारे कवि हैं और निश्चित तौर के ऊपर एक बहुत बड़ा मंच है K News के पास। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि ये युवा मंच है, इसमें सब युवा कवि हैं जिन्होंने अपने काव्य पाठ से पूरे हिंदुस्तान में तहलका मचा रखा है। एक और युवा कवि की बात की जाए, आपसे बात करते हैं सर, बहुत सारी बातें हो रही हैं, बहुत सारी चीज़ें निकल कर आई।
जी जी।
मृत्युंजय ने बहुत अच्छा काव्य पाठ किया, निश्चित तौर के ऊपर आप क्या लेकर आए हैं?
जी आ, मैं आपके जितने भी दर्शक हैं, K News के जितने भी दर्शक हैं, तो सबसे पहले तो मैं उन्हें आज़ादी के अमृत महोत्सव की बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं देता हूं। और मृत्युंजय हमारा छोटा भाई है, ये समझ लीजिए कि मृत्युंजय की बात नहीं, वो पूरे युवाओं की बात कर रहा था, पूरे देश के युवाओं की बात कर रहा था। हम आज़ादी की बात और देशभक्ति की बात, हम हास्य व्यंग्य के मूलतः कवि हैं, तो हम देशभक्ति की बात अपने ढंग से कहते हैं और हम कहने का प्रयास करते हैं कि आज देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने एक मुहिम चलाई कि स्वच्छ भारत मिशन की, तो हमें लगता है कि ये जरूरी नहीं कि हम बॉर्डर पे जाके बंदूक लेके खड़े हों तभी देश की सेवा कर सकते हैं।
बिल्कुल स्वागत, बिल्कुल बिल्कुल
छोटे-छोटे काम करके हम राष्ट्र की सेवा कर सकते हैं। अगर हम मतलब सफाई का ध्यान दे लें और तो उससे भी एक राष्ट्र निर्माण का हम काम करेंगे।
बिल्कुल।
तो मैंने एक छोटी सी रचना में पढ़ने का प्रयास करता हूँ आपके दर्शकों के लिए कि थूकना एक कला है। मैंने कहा कि थूकना है तो दहेज के लोभी बाप पे थूकिए।
हाँ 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 हाँ, बहुत बढ़िया।
मैं, मैं देखता हूँ कि थूकना है तो दहेज के लोभी बाप पे थूकिए, थूकना है तो घूस लेते साहब पे थूकिए।
हाँ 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 हाँ
कि थूकना है तो दहेज के लोभी बाप पे थूकिए, थूकना है तो घूस लेते साहब पे थूकिए, और थूकना है तो लड़कों से गलती हो जाती है ऐसे बयानों पे थूकिए। कि थूकना है लड़कों से गलती हो जाती है ऐसे बयानों पे थूकिए, थूकना है तो मन चले मन बढ़े सयानों पे थूकिए, और थूकना है तो सड़क चलती लड़कियों को घूरती आंखों पे थूकिए, और थूकना है तो ढोंग रचती बड़ी बड़ी नाकों पे थूकिए।
हाँ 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 हाँ
अब हमारे देश के जो युवा हैं वो इस चीज में अंतर समझ गए हैं कि रील हीरो कौन है और रियल हीरो कौन है।
जी,
रील के हीरो आके टीवी के विज्ञापन में न जाने क्या-क्या हमारे युवाओं को सेवन करने की बात कह रहे हैं, लेकिन रियल, रियल हीरो हमारे कभी नहीं कहते। मैं तब अपनी कविता को आगे बढ़ाता हूँ। मैंने कहा कि थूकना है तो दहेज के लोभी बाप पे थूकिए, थूकना है तो घूस लेते सांप पे थूकिए।
स्वागत,
मैंने कहा कि थूकना है तो पुड़िया पान बेचते अभिनेताओं पे थूकिए, थूकना है तो पुड़िया पान बेचते अभिनेताओं पे थूकिए, थूकना है तो लाशों पे राजनीति करते नेताओं पे थूकिए, थूकना है तो लाशों पे राजनीति करते नेताओं पे थूकिए, और थूकना है तो भारत तेरे टुकड़े होंगे इन नारों पे थूकिए।
बहुत, हाँ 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 हाँ,
कि थूकना है तो भारत तेरे टुकड़े होंगे इन नारों पे थूकिए, इन नारों को सुनकर चुप मौन बैठी सरकारों पे थूकिए, और थूकना है तो सर्जिकल के, थूकना है तो सर्जिकल स्ट्राइक के सवालों पे थूकिए।
थूकना है तो सर्जिकल स्ट्राइक के सवालों पे थूकिए, थूकना है तो राजनीति के इन दलालों पे थूकिए। रुकिए, ठहरिए, देखिए, थूकना एक कला है, जी भर के थूकिए। यहाँ वहाँ थूक के धरती माँ को गंदा न कीजिए, अमर शहीदों की शहादत को शर्मिंदा न कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
अमर शहीदों की शहादत को शर्मिंदा ना कीजिए। निश्चित तौर के ऊपर मृत्युंजय की बात करें या वंदना की बात करें, पूनम की बात करें, किस किस की बात करें और किस किस की बात ना करें।
मैं राम लिखूं, रहमान लिखूं, हिंदू या मुसलमान लिखूं, या इन सब के बदले में मैं खाली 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 हिंदुस्तान लिखूं।
कान लगाओगे चीथड़ों से आएगी बस एक ही लय, जय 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 भारत माता की जय, भारत माता की जय।
घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, वंदे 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 मातरम वंदे मातरम।
नाज करता है जिन पर हमारा वतन, उन शहीदों को शत शत हमारा नमन।
शांत हो राष्ट्र कोई न दंगा रहे, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे।
आप देख रहे हैं K News, खबरों का सारथी।
देखें कौन नया खिलाड़ी आया है। समझा देते हैं, प्यार से समझाएंगे। ये तो अपनी जुबान है।
जुबान एक हो तो दिल भी एक होने चाहिए। विमल बोलो जुबां केसरी।
आप देख रहे हैं K News, खबरों का सारथी।
मैं राम लिखूं, रहमान लिखूं, हिंदू या मुसलमान लिखूं, या इन सब के बदले में मैं खाली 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 हिंदुस्तान लिखूं।
कान लगाओगे चीथड़ों से आएगी बस एक ही लय, जय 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 भारत माता की जय, भारत माता की जय।
घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, वंदे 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 मातरम वंदे मातरम।
नाज करता है जिन पर हमारा वतन, उन शहीदों को शत शत हमारा नमन।
शांत हो राष्ट्र कोई न दंगा रहे, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे।
इस वक्त हमारे मंच पर, इस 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 कवियों के इस सबसे बड़े मंच पर भाई शेखर मौजूद हैं और निश्चित तौर पर शेखर ने बहुत कम समय में अपनी जो पहचान बनाई है और अपने काव्य पाठ से जो युवाओं और सभी भारतवासियों के न सिर्फ बल्कि विदेशों में जो है वो इनके नाम का डंका बज रहा है। सीधे शेखर से बात करते हैं। शेखर, आ,
जी,
बहुत कुछ हो रहा है, बहुत कुछ काव्य पाठ हुआ, ठीक है, आपके पास क्या है?
मैं थोड़ा सा लीक से हटकर मैं अपना काव्य पाठ करना चाहता हूँ। ये वो गीत होगा, वैसे अभी युवाओं की बात चल रही थी, आपने जवानों के बारे में आपने बात की, मृत्युंजय भाई ने बहुत अच्छा काव्य पाठ किया, सभी ने बहुत अच्छा पढ़ा। तो कभी हमारे कविकुल के एक श्रेष्ठ कवि राजबहादुर बिकल जी ने कहा था कि उबले ना अगर अन्याय देख हम उसको पानी कहते हैं, जो चरण मौत से धुलवाए हम उसे जवानी कहते हैं, और सिंहासन ठहर नहीं पाते आंखों के कायर पानी पर, धरती न्यौछावर होती है लपटों से घिरी जवानी पर, और पशुबल का होता ह्रास नहीं धन की मनमानी चलती है। इतिहास उधर चल देता है जिस ओर जवानी चलती है, इतिहास उधर चल देता है जिस ओर जवानी चलती है।
जवानी चलती है।
हम जवानों जवानी की बात हो चुकी है तो मुझे अपना एक गीत याद आ रहा है। वो गीत है जब पुलवामा का हमला हुआ था, तो आज से दो ढाई साल पहले जो उन्नाव के जो शहीद थे अजीत आज़ाद जी, तो उनकी शहादत के बाद में एक साल के बाद में एक कार्यक्रम वहाँ पे रखा गया था उनके परिवार वालों की तरफ से। तो उनके परिवार के ध्या, को ध्यान में रख के और उनसे बातचीत करके मैंने उनके माहौल के बारे में जानने की कोशिश की। फिर एक गीत मैंने लिखा, मैं उस गीत को पढ़ता हूँ। उसके साथ ही हमारे सभी कवियों का काव्य पाठ समापन की ओर है। हमारे साथ में एक और कलाकार हैं, तो मैं वो गीत रखता हूँ।
जी।
आज नैन बेचैन हमारे घर परदेसिया, आज नैन बेचैन हमारे, आज नैन बेचैन हमारे घर परदेसिया, बिटिया बैठी राह निहारे घर परदेसिया, आज नैन बेचैन हमारे, अखियां तरसी दर्शन मारे घर परदेसिया, सपन हो गए कारे कारे घर परदेसिया, आज नैन बेचैन हमारे, बगिया छोड़ मुंडेर के ऊपर बैठी बुलबुल है, बैठी बुलबुल है, लिए सभी प्रतिमान तुम्हारे कुल शोका कुल है।
हाँ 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 हाँ, बहुत उम्दा, बहुत बढ़िया। तालियों की थाप अगर मिल जाए तो मजा आ जाए।
नयन आंसुओं से भर कर भाई सहमासा है, भाई सहमासा है। तुमको बाहों में भरने को पापा व्याकुल है, पापा रोए जैसे पुष्प बिना वन माली है। रात के खाने पर बेटे की कुर्सी खाली है, बेरंगी धूमिल धूमिल होली भी गुजरी है। सदा हुई जो रोशन वो दीवाली काली है। छुप कर खो कर मिलकर फिर शहीद की पत्नी, जब होता क्या है कि जब कोई सैनिक बॉर्डर पे जाता है तो उसके बाद उनकी जो पत्नी होती है तो उनके तमाम उनकी अभिलाषाएं होती हैं, लेकिन जब उन्हें पता है कि हमारा पति अब कभी नहीं आने वाला, तो वहां से सुनिए कि छुप कर खो कर मिल कर फिर खुद पर इठलाना था, प्यारी प्यारी बातों से रूठना मनाना था, मेरी सांसों की धड़कन की एक तमन्ना थी, घर से जाते जाते तुमको गले लगाना था, अंगनाई में कभी कभी तुम अब भी आते हो, बीवी के साजन कहने पर तुम शर्माते हो, दुनिया की नजरों से दूर हुए हो तुम, लेकिन बेटी को स्कूल छोड़ने तुम ले जाते हो। आज नैन बेचैन हमारे। और अब मैं चाहूँगा कि हमारे जितने भी साथी महोदय हैं सब लोग थोड़ा सा साथ दे दीजिए कि आज नैन बेचैन हमारे घर परदेसिया, बिटिया बैठी राह निहारे घर परदेसिया, अखियां तरसी दर्शन मारे घर परदेसिया, सपन हो गए कारे कारे घर परदेसिया, तुमको हारा तो जग हारे घर परदेसिया, पापा बैठे थके बेचारे घर परदेसिया, रूठे हो क्यों सांझ सकारे घर परदेसिया, माँ बैठी खामोश पुकारे घर परदेसिया, घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, घर परदेसिया परदेसी घर परदेसिया, वंदे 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 मातरम वंदे मातरम, वंदे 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 मातरम वंदे मातरम, वंदे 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 मातरम, वंदे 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 मातरम वंदे मातरम।
सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा।
आप देख रहे हैं K News, खबरों का सारथी।
देखें कौन नया खिलाड़ी आया है। समझा देते हैं। प्यार से समझाएंगे।
ये तो अपनी जुबान है।
जुबान एक हो तो दिल भी एक होने चाहिए। विमल बोलो जुबां केसरी।
आप देख रहे हैं K News, खबरों का सारथी।
सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा।
K News की महफिल में, K News के इस मंच पर, ये जो मंच है कितनी ऊंचाइयों पर है, इसको महसूस करने की बात है। शेखर के जो शब्द हैं इनको ना सिर्फ सुना जाए बल्कि इसको अगर महसूस किया जाए तो शरीर के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। किस तरीके से एक सैनिक की विदाई, एक सैनिक की उसकी पत्नी का जो, जो संवाद है उन्होंने अपने इस गीत के माध्यम से प्रस्तुत किया है। निश्चित तौर के ऊपर, यकीनी तौर के ऊपर कहा जा सकता है कि जो आज का कवि है, जो ये युवा कवि है, इसके हाथ में, इसके पास जो, अ, माँ सरस्वती का आशीर्वाद है वो बेजोड़ है, उसको शब्दों में व्याख्यात नहीं किया जा सकता। एक और कलाकार हमारे पास मौजूद हैं, कई सारी फिल्मों में इन्होंने काम किया है, लखा भाई इनको कहते हैं। लखा से बात करेंगे। लखा, आ, आप कुछ बताइए, आप कुछ सुनाइए।
जी नमस्कार, मैं राकेश लखा और K News को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आज हमारे युवा साथी हैं और आज़ादी के अमृत महोत्सव में सभी हिंदुस्तानियों को बहुत बहुत बधाई। और मैं शुरुआत करता हूं कि सीमा पे लड़ने के लिए जवान चाहिए, वैसे ही अन्न उगाने के लिए किसान चाहिए और परिवार बढ़ाने के लिए हिंद परिवार बढ़ाने के लिए इंसान चाहिए और हिंदुस्तान को आज़ाद करने के लिए सच्चे हिंदुस्तानी चाहिए, सच्चे हिंदुस्तानी जी। कहते हैं जो पानी से नहाते हैं वो अपना लिबास बदलते हैं, जो पसीने से नहाते हैं वो देश का इतिहास बदलते हैं, देश का इतिहास बदलते हैं। इसलिए कहना है, कहना है कि तलवारों पर सरवार दिए, जख्मों से जिस्म बनाया है, तब जाके कहीं हमने ये केसरी रंग सजाया है।
बात आपसे करते हैं सर, आपके पास और कुछ है?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, मैं सुना रहा हूँ। मैं एक गीत आपको सुना देता हूँ छोटा सा।
जी
मैं चाहता हूँ कि इसमें मेरे साथी कभी भी साथ दें। मैं एक छोटा सा गीत सुनाना चाहता हूँ, सुनिएगा। हम हम ही भारत के नायक हैं, हम ही भारत के नायक हैं, हम जनगण मन अधिनायक हैं, हम जनगण मन अधिनायक हैं, हम ही गीता हम ही बाइबल, हम ही गीता हम ही बाइबल, हम ही तो पाक कुरान हैं, हम हिंदुस्तान हैं, हम हिंदुस्तान हैं, हम हिंदुस्तान हैं, हम हिंदुस्तान हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, तालियां।
क्या है हमारा हिंदुस्तान?
जी।
कि माथे पर हिमराज हमारे करता है रखवाली, माथे पर हिमराज हमारे करता है रखवाली, और हमें पावन करता है सागर गौरवशाली, और हमें पावन करता है सागर गौरवशाली। हम ही शेखर अशफाक हमी, हम ही शेखर अशफाक हमी, हम वंदे मातरम गान है। हम हिंदुस्तान हैं, हम हिंदुस्तान हैं, हम हिंदुस्तान हैं।
बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, हाँ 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 हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, स्वागत है, स्वागत।
चार पंक्तियां पढ़ता हूँ, आखिरी आखिरी चार पंक्तियां पढ़ता हूँ, सुनिएगा।